नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब। मैं हूं Aunindyo Chakravarty. अब की बार महिलाएं बेरोजगार है। ये मैं क्यों कह रहा हूं कि हमारे देश में 15 साल से उम्र के ज़्यादा जो औरतें हैं जिनको लेबर फोर्स में पार्टिसिपेट करना चाहिए, जो बाहर जाके काम कर सकती हैं, उनमें से सिर्फ 8.2% औरतें, महिलाएं बाहर जाकर काम करती है, जिसके लिए उनको पैसा मिलता है। वही अगर मैं पुरुषों का देखूं, 15 साल से ज़्यादा जो लेबर फोर्स में आ सकते हैं, वो लगभग 63% से ज़्यादा पुरुष बाहर जाके काम करते हैं, उनके, उनको पैसा मिलते हैं और वो एम्प्लॉयड हैं। तो हमारे देश में इतनी कम औरतें काम करने बाहर क्यों जाती है? पेड वर्क के लिए इतने कम औरतें क्यों बाहर जाती हैं? और इसका आंसर जो मेन स्ट्रीम इकोनॉमिस्ट, जिसको आप दरबारी इकोनॉमिस्ट कह सकते हैं, वो कहते हैं कि हमारे देश में जो गरीब लोग हैं वो धीरे-धीरे इतने अमीर हो रहे हैं कि उनके घर में जो औरतें हैं वो पैर पे पैर रखकर आराम की ज़िंदगी जी रहे हैं। अब उनको काम करने की ज़रूरत ही नहीं है। हमारे देश के संस्कार ऐसे हैं कि किसी भी घर में, किसी भी परिवार में पुरुष बाहर काम करने जाता है, अगर ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़े, तंगी हो, तब औरतें बाहर जाके काम करती है, नहीं तो पुरुष ही काम करते हैं और औरतें घर पे बैठती हैं। और जितना जितना पैसा गरीबों में बढ़ रहा है वही हो रहा है, वो धीरे धीरे काम करना औरतें छोड़ रही हैं। इसका मतलब ये होना चाहिए, देखिए कि इसका मतलब तो ये होना चाहिए ना कि औरत अगर कोई भी काम करना चाहे, जिसको पेड वर्क कहते हैं, अगर वो चाहे तो उनके लिए बहुत आसान होना चाहिए, है ना, क्योंकि इतना कम है, शॉर्टेज है फीमेल लेबर का, तो बहुत आसानी से मिलना चाहिए। इसका मतलब उनमें जो बेरोजगारी दर है वो भी पुरुषों से कम होना चाहिए। क्या ये सही है? हम देखते हैं कि मैं दिसंबर 2021 का Unemployment रेट देखता हूं तो पुरुषों में लगभग 8.7% Unemployment यानी कि बेरोजगारी है। औरतों में कितना है? 29% से ज्यादा, 29% से ज्यादा जो औरतें काम करना चाहती है। देखिए सिर्फ 8% औरतों के पास काम है, जो काम करना चाहती हैं औरतों, औरतें, वो भी 10 में से 3 को काम नहीं मिलता है। और वही अगर आप कहिए ये तो कोविड के कारण से हुआ होगा, तो मैं कोविड के पहले का डेटा आपके सामने देता हूं, फरवरी 2020 का। उस वक्त पुरुषों में Unemployment रेट यानी बेरोजगारी दर बहुत ज़्यादा था, 9% था, और औरतों में 27% के आसपास बेरोजगारी दर उस वक्त भी था। यानी औरतों को हमारे देश में काम मिलना बहुत ही मुश्किल है। ये इसलिए नहीं कि वो घर पे आराम कर रही है, जो काम लेना भी चाहते हैं उनको भी काम नहीं मिलता। इसका सबसे बड़ा कारण है कि औरतों को जो मजदूरी दी जाती है, सैलरी दी जाती है, वो इतना कम होता है कि वो बाहर जाके काम करने का कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि घर में इतना ज़्यादा कामकाज उनका रहता है, क्योंकि घर में औरतें अनपेड लेबर करती हैं। दिन का जो काम होता है, घर का काम, बच्चे देखना, बच्चे संभालना, खाना बनाना, कपड़े धोना, बर्तन धोना, मार्केट में जाके सामान लाना और घर चलाना, परिवार चलाना, ये इतना ज़्यादा काम होता है डोमेस्टिक वर्क कि उसको छोड़ के अगर कोई औरत बाहर जाके, कोई महिला बाहर जाके पैसों के लिए काम करे तो घर में किसी को रखना पड़ेगा उनको काम के लिए, और वो पैसा जो जो उनको देना पड़ेगा उसके बाद उनके जेब में जो रहेगा वो इतना कम है कि बाहर जाने के लिए, बाहर जाकर काम करने का कोई मतलब नहीं बनता है। इसका मतलब साफ है कि और महिलाएं बाहर काम कर ढूंढने इसलिए नहीं जा रही है, एक उनके पास उनको सैलरी और वेतन और वेज बहुत कम मिलता है, और दूसरा है कि वो बाहर जाएंगे तो घर का काम संभालने के लिए जो खर्चा होगा उसके बाद हाथ में बहुत कम बचेगा, इसलिए उन्होंने काम ढूंढना छोड़ दिया है। यही मैं देखता हूं कि हमारे सरकारी डेटा है कि घर में जिसको हम अनपेड डोमेस्टिक वर्क कहते हैं, यानी जिसके लिए कोई पैसा नहीं मिलता है, उसका कितना, जितने औरतें हैं उनमें से इक्यासी प्रतिशत ये काम करती है, घर का काम करती है, इक्यासी प्रतिशत। लेकिन जितने पुरुष हैं जो घर का काम करते भी हैं उनमें से सिर्फ 26 प्रतिशत के आसपास घर का काम करते हैं, 26-27 प्रतिशत पुरुष हमारे देश में घर का काम करते हैं। और वो उसके बाद भी आप देखिए कि कितना कम होता है, क्योंकि औरतें जो घर का काम करती हैं औसतन लगभग पाँच घंटे उनको ऐसा काम करना पड़ता है। लेकिन वही अगर मैं पुरुष देखूं जो घर का काम करते हैं वो लगभग डेढ़ घंटे, डेढ़ घंटे से थोड़ा ज़्यादा काम करते हैं। और याद रखिए कि ऑफिस में जब कोई पुरुष जाता है या खेत में भी जाता है, कम से कम वो आठ घंटे के बीच में दो घंटे तीन घंटे तो कोई काम नहीं होता है। वो बैठे रहते हैं, चाय पीते हैं, आसपास बात करते हैं, अपना सूटके ब्रीफकेस निकालते हैं, सामान निकालते हैं, कॉलेज के साथ गप्पे आते हैं, लंच का टाइम होता है। ये सब मिलाकर आप देखें तो कुल प्रोडक्टिव वर्क उतना ही है जितना महिलाओं का घर में होता है, लेकिन इसके लिए उनको पैसे नहीं मिलते। ये भी नहीं माना जाता है कि उनका काम कोई जीडीपी के लिए भी फायदेमंद हो, देश के लिए भी फायदेमंद हो। तो ये साफ है कि जितने हमारे देश के लोअर इनकम ग्रुप के लोग और भी गरीब हो रहे हैं, उतना ज़्यादा औरतें लेबर फोर्स से निकल रही हैं। इसलिए नहीं कि अमीर गरीब अमीर हो रहे हैं, इसका बिल्कुल उल्टा कि गरीब और भी गरीब होते जा रहे हैं। आज का शो यहीं तक। Newsclick देखते रहिए, हमारे सब्सक्राइब भी कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो लाइक कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए।